पहले बल्लेबाजी से दिखाया Dhoni जैसा अंदाज और अब विकेट कीपिंग स्किल से दिखाया, या कह सकते हो अजम्पशन स्किल से दिखाया Dhoni जैसा दिमाग। dhruv jurel ने, आपको याद होगा, रांची टेस्ट में पहली पारी में 90 रन की पारी खेली थी और उसके बाद उनतालीस रनों की पारी खेली थी और हम सब खुश हो गए थे एक बार को कि अब हमें विकेट कीपर जो बल्लेबाज की खोज थी टेस्ट क्रिकेट में ऋषभ पंत के बाद या ऋषभ पंत का बैकअप, अब वो नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि हमारे पास अब dhruv jurel है। क्योंकि ऐसा भरोसा दिलाया dhruv jurel ने अपनी विकेट कीपिंग से और उसके बाद अपनी बल्लेबाजी से रांची टेस्ट में, तो हम सबको लगा कि हमें अब एक विकेट कीपर बल्लेबाज ठोस तरीके से मिल चुका है टेस्ट क्रिकेट में। जब ऋषभ पंत आएंगे तो बैकअप में भी एक कॉन्फिडेंशियल स्टेटमेंट होनी चाहिए किसी विकेट कीपर बल्लेबाज में, और वो हैं dhruv jurel. पर लेकिन अब बात करें पांचवा और आखिरी टेस्ट इस पूरी पांच मैचों की टेस्ट सीरीज का धर्मशाला में हो रहा है और एक ऐसा कारनामा करके दिखाया dhruv jurel ने, और वो चीज़ हमें महेंद्र सिंह Dhoni की याद दिलाती है जब महेंद्र सिंह Dhoni स्टंप माइक पर कुछ ना कुछ बोलते रहते थे और पहले से ही चीज़ें अज्यूम कर लेते थे अपने क्रिकेटिंग ब्रेन के हिसाब से, और जो भी उनका एक्सपीरियंस था लगातार उसके हिसाब से पहले ही बता देते थे गेंदबाज को ये क्या खेलने जा रहा है और ये क्या करने वाला है आपकी इस पर्टिकुलर डिलीवरी पर। और ये सब के लिए महेंद्र सिंह Dhoni फेमस है। इस चीज़ों, इन चीज़ों के बारे में हमने आईपीएल में भी देखा, टीम इंडिया से जब जब खेलते थे महेंद्र सिंह Dhoni तब तब हमने बहुत बार ऐसी चीज़ें देखी कि उनको पता होता था अपने एक्सपीरियंस के जो है तरीके से, या इतना उनको एक्सपीरियंस हो गया था उनको पता होता था कि ये बल्लेबाज अब आने वाले टाइम में क्या करने जा रहा है, और वैसा ही होता था। अब dhruv jurel में भी बिल्कुल दोस्तों वैसा ही करके दिखाया है। आपको याद होगा जब बेन डकेट के आउट होने के बाद ollie pope क्रीज पर आते हैं, फिर उसके बाद ollie pope जैसे बल्लेबाजी कर रहे होते हैं वो बहुत उतावले लगते हैं पूरे तरीके से, यानी के बहुत ज़्यादा आक्रामक अंदाज़ अपनाने लगते हैं। वैसे ollie pope के अगर बल्लेबाजी का अंदाज़ देखें तो बिल्कुल ऐसा है कि शुरुआत में आके अपना वक्त लेते हैं, फिर उसके बाद स्ट्राइक रोटेट करते करते अपनी पारी को बड़ा करते हैं। आपको याद होगा जैसे उन्होंने हैदराबाद टेस्ट में सेंचुरी बनाई थी, एक सौ जो है छियानवे रनों की उन्होंने पारी खेली थी, किस तरीके से पारी को उन्होंने धीरे धीरे करके आगे बढ़ाया था। पहले रोटेशंस करी, फिर उसके बाद जहाँ पर उनको मौका मिल रहा था उन्होंने वहाँ पर बड़े शॉट खेले और गैप्स भी फाइंड करे। पर लेकिन ollie pope का ऐसा बल्लेबाजी का अंदाज बिल्कुल उसी चीज़ के कारण आया, यानी कि आक्रामक बल्लेबाजी का अंदाज, क्योंकि उनके रन नहीं बन पा रहे थे हैदराबाद टेस्ट के अलावा, वाइजैग में भी नहीं बने, राजकोट में भी नहीं बने, रांची में भी नहीं बने। तो ऐसा अंदाज ऑटोमेटिकली बल्लेबाज के अंदर आ ही जाता है कि मेरे को बस रन बनाने हैं कैसे भी करके, और उसी जो है उसी चीज़ को करते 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 वो आउट हो गए और विकेट अपना थमा बैठे kuldeep yadav को। और ओवरऑल अगर आप देखें तो वो लंच से कुछ ही ओवर पहले की बात है, यानी day one lunch Dharamshala test यानी पांचवें टेस्ट का, उससे होने से पहले उसके कुछ ही ओवर पहले की ही बात है। 26.2 ओवर्स पे जो है kuldeep yadav ने ollie pope को गेंदबाजी करी, वो तो उन्होंने ठीक तरीके से खेल ली। पर लेकिन अगर आप उसके बाद देखें तो उसके बाद यहाँ पर स्टंप माइक में dhruv jurel ने kuldeep yadav को कहा कि बढ़ेगा आगे, बढ़ेगा आगे, यानी कि वो स्टेप आउट करेगा। उन्होंने उन्होंने जो बोला वो क्लियर सबको सुनाई दे रहा था dhruv jurel ने। तो अगली गेंद पर वैसा ही हुआ, ollie pope आगे बढ़े और kuldeep yadav ने जो है थोड़ी सी पीछे रखी थी गेंद, शॉर्ट लेंथ के जो है आसपास उन्होंने रखी थी गेंद वो, और टर्न करके वो बाहर चले गई। और ollie pope इतने उतावले हो गए थे आगे बढ़ने के लिए और dhruv jurel के पास स्टंपिंग करने का इतना बड़ा चांस था, या कह सकते हो आप, कह सकते इतना वक्त था उनके पास स्टंपिंग करने का, उन्होंने बहुत आराम से जो है स्टंप करा, गैदर करा इतने आराम से, और उसके बाद उन्होंने स्टंप कर दिया। और इसी वजह से मैंने कहा कि उनको पहले ही ये बात अज्यूम हो गई थी, पहले ही उनको पता लग गया था अपनी क्रिकेटिंग सेंस को ध्यान में रखते हुए कि उन, उनको पता लग गया था कि बार बार जो है आगे बढ़ बढ़ के स्टेप आउट कर करके खेल रहा है और कभी ये इतना उतावला हो रहा है, कभी ये क्रीज की इतनी डेप्थ का इस्तेमाल कर रहा है। ज़रूर बहुत अच्छी बात है क्रीज का डेप्थ इस्तेमाल करना स्पिनर को फेस करते हुए, पर लेकिन शॉट्स खेलने के लिए काफ़ी उतावले हो रहे थे ollie pope, और ये परख ली थी बात dhruv jurel ने और यही से पता लगा कि dhruv jurel में क्रिकेटिंग सेंस बहुत अच्छी है, अभी से उनका क्रिकेटिंग ब्रेन बहुत अच्छा है तेईस साल की उम्र में, और आने वाले टाइम में हम इसका और भी मज़ा देख पाएंगे स्टंप माइक के पीछे। और अब तो बस आईपीएल का वेट है कि किस तरीके से dhruv jurel लगातार अच्छा प्रदर्शन करके दिखाएं, और ऐसी बहुत चीज़ें आपको स्टंप स्टंप माइक में उन, हमें सुन, सुनने को मिलेंगी dhruv jurel से। आप कैसे देखते हैं इस क्रिकेटिंग सेंस को dhruv jurel की? उन्होंने पहले ही बता दिया कुलदीप को कि आगे बढ़ेगा और उसके बाद जो है वो आगे बढ़े भी और स्टंप आउट हो गए ollie pope. अपनी राय इस बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही।